नमस्कार दोस्तों, अगर आपको एक बढ़िया सा Robotic Vacuum Cleaner खरीदना है तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे चार सबसे बढ़िया Robotic Vacuum Cleaners जो कि आप खरीद सकते हो और यूज कर सकते हो। तो इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो शुरू करते हैं नंबर चार पे जो सबसे बढ़िया Robotic Vacuum Cleaner आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है इकोवैक्स का Deebot 500 robotic vacuum cleaner, ये कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है दस हजार आठ सौ रुपए यानी टेन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज में। तो अगर आपको सबसे बजट में एक Robotic Vacuum Cleaner लेना है तो आप ये ले सकते हो। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज बता देना चाहूंगा कि यहाँ पे जितने भी Robotic Vacuum Cleaners की प्राइसेस मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है बाद में जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इनका प्राइसेस थोड़ा सा वैरी कर जाए। तो इसके लिए मैंने हर एक Robotic Vacuum Cleaner का नीचे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर एक का Best Buy Links दे के रखा है, वहां पे जाके आप इन सारे Robotic Vacuum Cleaners को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और आप खरीद भी सकते हो। तो अगर आपको सबसे कम बजट में लेना है तो ये आप ले सकते हो और इसका अभी हम लोग करते हैं रिव्यू और बताते हैं इसके बारे में। तो ये जो Robotic Vacuum Cleaner है क्लीन करने के लिए अपने साइड ब्रशेस, मेन ब्रश और वैक्यूम को इस्तेमाल करता है। तो अगर आप डीप क्लीनिंग करना चाहते हो तो इसका जो सक्शन पावर है आप दो गुना कर सकते हो ताकि आपको डीप क्लीनिंग में मदद हो सके। तो इस Vacuum Cleaner को जो है आप कंट्रोल कर सकते हो इसकी ऐप की मदद से और इसकी ऐप की मदद से आप क्लीनिंग को शेड्यूल कर सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो क्लीनिंग का जो स्टेटस है। और ये जो ऐप और ये Vacuum Cleaner जो है एलेक्सा के साथ भी काम करता है। जब ये ऑपरेट करता है काफी लो नॉइज लेवल पे ऑपरेट करता है और आपके घर को जो है ज्यादा नॉइजी नहीं बनाता है। तो इसके साथ आपको एक, एक बड़ा सा डस्टबिन देखने को मिल जाता है और इसमें आपको ऑटोमेटिक रिचार्जिंग फीचर भी दिया जाता है। तो इसके वजह से जो है आपका रोबोट जो है कंटिन्यूअस क्लीनिंग कर सकता है कई घंटों तक। ऑब्स्टेकल्स को अवॉइड करने के लिए और आपके फर्नीचर को प्रोटेक्ट करने के लिए ताकि फर्नीचर के साथ लग ना जाए, इस के अंदर दिया गया है एंटी कोलिशन सेंसर्स जो कि इसे मदद करता है ऑब्स्टेकल को अवॉइड करने के लिए। तो आगे बढ़ते हैं अभी तीसरे नंबर पे जो सबसे बढ़िया Robotic Vacuum Cleaner आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Eureka Forbes का Robo Vac N Mop three in one robotic vacuum cleaner, ये कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है बीस हजार रुपए यानी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और करते हैं रिव्यू इस Eureka Forbes की Robotic Vacuum Cleaner का। तो ये बेसिकली एक three in one robotic vacuum cleaner है जिसके मदद से आप स्वीप कर सकते हो, मॉपिंग कर सकते हो, डिसइंफेक्ट कर सकते हो यूवी रेज के मदद से। आप जो है मोड को सेट कर सकते हो और इवन जो है शेड्यूल को भी सेट कर सकते हो अपने घर में कहीं पे भी रिमोट कंट्रोल के मदद से, जो इसके साथ आपको मिल जाता है ताकि आपको बहुत ही बढ़िया क्लीनिंग मिल सके। ये जो है आप यूज कर सकते हो किसी भी टाइप ऑफ सर्फेसेस के ऊपर, जैसे कारपेट्स के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हो, वुडन, अ, सर्फेसेस के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हो या फिर मार्बल फ्लोरिंग के ऊपर भी इस्तेमाल कर सकते हो। मल्टीपल क्लीनिंग मोड्स आपको इसमें दिया जाता है, जैसे स्पाइरल क्लीनिंग कर सकते हो, रैंडम क्लीनिंग कर सकते हो, एस शेप अगर आपको क्लीनिंग करना है वो आप कर सकते हो। एज क्लीनिंग करना है तो वो आप कर सकते हो, किसी स्पॉट पे आपको क्लीनिंग करना है तो वो भी आप कर सकते हो। थर्मल कट ऑफ मैकेनिज्म भी इसमें दिया गया है, तो अगर टेम्परेचर ज्यादा हीट अप हो जाता है तो ये डिवाइस को ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ भी कर देता है। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे दूसरे नंबर पे जो सबसे बढ़िया यहाँ पे robotic vacuum cleaner आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है ILIFE का A nine S robotic vacuum cleaner, तो ये कुछ देखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज यानी उनतीस हजार रुपए में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और जानते हैं ये ILIFE की Robotic Vacuum Cleaner के बारे में। तो इसका भी करते हैं रिव्यू और जानते हैं इस ILIFE की A nine S robotic vacuum cleaner के बारे में। तो ये जो है आपको बहुत ही बढ़िया डीप क्लीनिंग परफॉर्मेंस देता है, क्योंकि इसमें एक पैनो व्यू नेविगेशन सिस्टम दिया गया है जो कि इस Robotic Vacuum Cleaner को बहुत अच्छे से गाइड करता है और डीप क्लीनिंग में मदद करता है। इसके साथ आपको दो interchangeable roller bristle type brushes दिया जाता है जो कि आप आरपेट के ऊपर भी इस्तेमाल कर सकते हो, और एक रबर ब्रश दिया जाता है जो कि आप हार्ड फ्लोर के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस Robotic Vacuum Cleaner में आपको जो है एक वाइब्रेटिंग वाटर टैंक टेक्नोलॉजी दिया गया है। तो जैसे हम लोग नॉर्मली जब मॉपिंग करते हैं, कोई भी ह्यूमन अगर मॉपिंग करता है तो वो जैसे करता है बिल्कुल उसी तरीके से जो है इसको सिखाया गया है मॉपिंग करने के लिए। तो इसमें आपको जो है एक बिल्ट इन वाइब्रेटिंग मोटर दिया जाता है जो कि मॉप की जो क्लॉथ है उसको बहुत ही क्लोज कॉन्टैक्ट में रखता है फ्लोर के साथ, और ऐसे में और उसके बाद जो है उसी स्पॉट को बार-बार रिपीटेडली क्लीन करता है। तो ऐसे में जो है क्लीनिंग बहुत ही अच्छा होता है। इसमें आपको चार क्लीनिंग की मोड्स दिया जाता है जिसको आप रिमोट कंट्रोल की मदद से जो है स्विच कर सकते हो कौन सा मोड आपको चाहिए। ILIFE app के मदद से आप जो है सारा चीज कंट्रोल कर सकते हो, cleaning cycle, real time mapping, cleaning modes को स्विच करना और एरर अलर्ट्स भी आपको मिल जाता है ILIFE app के मदद से। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे नंबर वन पे जो सबसे बढ़िया Robotic Vacuum Cleaner आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है MI का robot vacuum mop, ये कुछ देखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है पच्चीस हजार रुपये यानी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और करते हैं रिव्यू MI की robot vacuum mop का। तो इसमें आपको दिया जाता है तीन हजार दो सौ एम एच का बैटरी जो कि आपको रन टाइम प्रोवाइड करता है एक सौ तीस मिनट यानी दो घंटे के ऊपर का। इसमें आपको जो है two in one sweeping and mopping function देखने को मिल जाता है जिसमें कि तीन मोड्स आपको दिया जाता है एफिशिएंट क्लीनिंग करने के लिए। पहला जो मोड है स्वीपिंग एंड मॉपिंग मोड जो कि वर्क करता है एक टू इन वन टैंक के साथ। दूसरा जो है सिर्फ स्वीपिंग ओनली मोड जो कि काम करता है एक 550 fifty M L large dust box के साथ। और तीसरा जो है मॉपिंग ओनली मोड जो कि काम करता है टू इन वन टैंक के साथ। एक लेजर नेविगेशन सिस्टम इसमें आपको देखने को मिल जाता है जिसमें कि एक एल्गोरिदम दिया गया है ताकि रियल टाइम मैपिंग हो सके फास्ट स्पीड आपको मिल सके और एक्यूरेसी भी बहुत बढ़िया हो। ये डिजाइन किया गया है इंडियन होम्स के लिए और स्पेशली जो एस पैटर्न इसमें आप कर सकते हो। अगर आपको एस पैटर्न में जो है क्लीनिंग चाहिए बड़े एरियाज में विथ एफिशिएंट बैटरी यूसेज तो वो आप कर सकते हो, या फिर अगर आप अगर आपको वाई पैटर्न की मॉपिंग चाहिए तो वो भी आप कर सकते हो। डुअल डायरेक्शन में जो है ये मॉपिंग करता है ताकि आपको बहुत ही इंटेंसिव डीप क्लीनिंग मिल सके। तो इसमें आपको एंटी कोलिशन और एंटी ड्रॉप सेंसर दोनों दिया जाता है ताकि डिवाइस की जो एक्यूरेसी है नेविगेशन का वो बढ़िया रहे, और अगर ऑब्स्टेकल्स आता है दो सेंटीमीटर हाइट तक का तो वो जो है वो डिटेक्ट कर लेता है और ये जो है स्टेयरकेस से भी इसे फॉल होने में बचाता है। तो ये था सबसे बढ़िया चार Robotic Vacuum Cleaner और मॉप्स जो कि आप ले सकते हो। इन सभी की जो Best Buy Links है मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, वहां पे जाके आप इन सारे Robotic Vacuum Cleaner Mops को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और फिर इनको खरीद भी सकते हो। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर इन Robotic Vacuum Cleaner Mops से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।